चन्दन स्टूडियो के यूट्टूब चैनल में आपका स्वागत है हम इस बार पूजा परिक्रा में आये हैं धन्बाद स्टेशन नियू रेलवे पॉलोणी और यहाँ पर द्रिश से बनाया गया है जाकी का गाउं से सहर की और जाकी इस जाकी में आप देखेंगे कि किस प्रकार से गाउं से सहर की और विकास हो रहा है और दूसरे तरफ कई जाकी से सामाजी कुरित्यों को भी दिखाया गया है आए चलिए देखते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं स्टेशन कॉलोनी में यह प्रवेश द्वार एक ग्राविन द्रिश से दिखाया गया है आप देख रहे हैं पूरा ओवर्यू जी भी हो जिसमें आप देख रहे हैं सामने रेट टाकिज है लेमन चिली है धनबाद नर्सिंग होम है इस तरह का एक सहर का जो रूप है वो बहार से दिखता है चलिए अंदर देखते हैं अंदर क्या है अंदर में आप देख रहे हैं गाओं का दिस्ते में किसान किस प्रकार से काम करता है गाओं का हरवाई में किस प्रकार का मिठाई बनता है और दुकान में बेचा जाता है गाओं के एक नसा मुक्ति पर जाकी भी दिया गया है जिसमे बेकाया है suspect की अगान के बिक Х smokes उटी यहां वाओ पठान uzड़ाई उका करता है शिल रश्ध के तक के पत्भाब्र में क्यांना फाला ऺशना खाया सुँआने अटाइएश प्रोते श्यक्री जॉड़ियुक्त दूंट सी का पेर रहता है घर के सामने और हुगा पानी हो रहा है यहां पर बेटी पर हो रहा है अत्याचार को दिखा गए है जिसमें मेहिला पुलिस भी है यह पेशेंट को लाया जा रहा है हospeatele की प्रकर से खट्या में ढोकर के ले जा रहा है क्योंके वहाँ पर ambulance की सुवीधा नहीं रहती है यह जा रहा है ग्रामिन स्वास्ते केंद्र और वहाँ पर एक लिखा हुआ बोड लगा है डॉक्टर साहब छुट्टी पर है जैसा कि सावा ने परिस्थिती में देखा जाता है उसके उपर में सोलर पैनल लगा हुआ जो सरकारी वेवस्था रहता है गर्मी के दिखाएगा है किस तर से कववा मू लगा करके पानी पीत हुए फृटी को दिखाएगा है वह फल वेगार लीव हुई है कि धीरेट विकास हो रहा है गाउं का गाउं के लोग किसां ट्रेक्टर चला रहे हैं, ट्रेक्टर पर काम कर रहे हैं, तलाव दिखा गया है, तलाव में मचली पकड़ते हुए दिखा गया है, तलाव की ठीक सामने ही बनाया गया है मा का मेन पंडल, जो की एक गाउं का घर है, खुटिया है, जिसमें मोदी की स्वच्छता अव्यान को को भी दिखाया गया है मुदी जी घुझ साफ कर रहे हैं जारू लगा रहे हैं सहर कद्रेश का स讓 के होस्चेल को भी दिखाया गया है वरायमसन होटल यह है यहां का दुर्गा मा करती मा पुया पंडाल में गाव में विराजी है मा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और स्टेर जरूर करें ताकि और भी बाकी सब साथी आपके देख पाए चंदन स्टूडियो धन्यवाद